हेलो दोस्तों, Village Barbies में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर अभी सुबह का टाइम है, सभी यहाँ पर सो रहे हैं। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। और फिर तभी यहाँ पर राधा उठ जाती है। अरे लगता है सुबह हो गई है, चलो उठ जाती हूँ जल्दी से। अरे ये क्या, मेरा उठना बैठना भी मुश्किल हो गया है, लगता है मेरी डिलीवरी का टाइम आ गया है। चलो जाकर सारे काम निपटा लेती हूँ जल्दी से। आ, कितना भारी भारी लग रहा है, चलो जाती हूँ जल्दी से। वैसे भी नौ महीने तो बस होने ही वाले हैं, चलो जाती हूँ जल्दी जल्दी सारे घर का काम निपटा लेती हूँ, फिर आराम करूँगी। हाँ चलो जाती हूँ, वैसे भी मेरी कोई मदद करने वाला भी नहीं है। और फिर तभी यहाँ गैया चिल्लाने लगती है। अरे ये तो गैया की आवाज़ है, लगता है गैया भूखी है, चलो जाकर देखती हूँ, शायद उसके पास चारा नहीं है। हाँ मेरी प्यारी माधुरी अभी आई। अरे ये क्या, तुमने तो सारा चारा खत्म कर दिया है। चलो कोई बात नहीं, मैं तुम्हें दूसरा चारा लाकर दे देती हूँ। अरे लेकिन हाँ हाँ थोड़ा बहुत चारा होगा, चलो वही दे देती हूँ, ये रहा। अरे आह, अरे अब तो मुझसे झुका भी नहीं जा रहा है, आखिर मैं क्या करूँ। चलो कोई बात नहीं, गैया भूखी है, उठा लेती हूँ जल्दी से। और फिर यहाँ राधा चारा उठाकर गैया को देने लगती है। ये लो प्यारी माधुरी, अच्छे से खाओ, ठीक है ना, अभी थोड़ी देर बाद मैं तुम्हें और घास दे दूंगी। ये लो, इतना अच्छे से खाओ। <laughs> मेरी प्यारी माधुरी। चलो जाती हूँ जल्दी से, झाड़ू पोछा सब निपटा लेती हूँ। अरे वैसे भी श्याम के पापा तो आज बहुत ही रात में घर आए, बहुत ही ज़्यादा काम था लगता है। चलो पहले चाय बना लेती हूँ उनके लिए, सारी थकावट दूर हो जाएगी। ये बोलकर राधा रसोई की ओर जाने लगती है। अरे क्या करूँ, आखिर मुझे बहुत ही ज़्यादा थकावट महसूस हो रहा है, लेकिन आखिर कोई और तो भी नहीं है मेरे घर में जो मेरी मदद कर दे। चलो पहले चाय बना लेती हूँ। अरे अरे ये क्या, मटका तो खाली है, इसके अंदर तो पानी ही नहीं है। अरे नहीं, लगता है कुएं पर जाना पड़ेगा पानी भरने के लिए। अरे लेकिन इस हालत में आखिर मैं कैसे जाऊँ? श्याम के पापा को जगाऊं क्या? अरे नहीं नहीं, श्याम के पापा तो बहुत ही ज़्यादा थके होंगे। चलो कोई बात नहीं, मैं ही चली जाती हूँ, धीरे धीरे चली जाऊंगी। हाँ चलो मैं ही चली जाती हूँ। और यहाँ पर राधा कुएं पर जाने का मन बना लेती है। चलो चलो मटका ले लेती हूँ, जल्दी से जाकर भर लाती हूँ पानी, वरना अभी श्याम भी जाग जाएगा। अरे गैया तुम घर का ख्याल रखना, ठीक है ना? अरे लगता है समझ गई, चलो मैं जाती हूँ जल्दी से। और यहाँ पर राधा कुएं से पानी भरने के लिए जाने लगती है। और ये है चंदा का घर। यहाँ पर सोनम के पापा खराटे मारकर सो रहे हैं और वहाँ सो रही हैं सोनम और चंदा। और यहाँ राधा कुएं पर से पानी भरकर घर जा रही होती है। चलो चलो जाती हूँ जल्दी से। अरे वाह, ये तो दीदी का घर है, चलो देखती हूँ दीदी जागी होंगी तो थोड़ा बहुत बात कर लूंगी। चलो देखती हूँ।
अरे ये क्या, भाई साहब तो सो रहे हैं और दीदी भी सो रही हैं। चलो कोई बात नहीं, घर चले जाती हूँ, वैसे भी बहुत ही ज़्यादा देर हो गई है और पता नहीं शायद श्याम के पापा जाग गए हों। चलो जाती हूँ जल्दी से घर पर। और यहाँ राधा घर की ओर जाने लगती है। अरे ये क्या, मुझसे तो चला ही नहीं जा रहा है, क्या करूँ? चलो कोई बात नहीं, धीरे धीरे जाती हूँ, पहुँच जाऊंगी घर तक, फिर थोड़ा आराम कर लूंगी। ये बोलकर राधा जाने लगती है। अरे आ, आ मुझे तो चक्कर जैसा आ रहा है, अरे मैं क्या करूँ? आ, आ, और फिर यहाँ राधा चक्कर खाकर नीचे गिर जाती है। अरे आ, दीदी मेरी मदद कीजिए, लगता है मेरे डिलीवरी का टाइम आ गया है। आ, दीदी मेरी मदद कीजिए। अरे नहीं, दीदी तो सो रही है। दीदी दीदी मेरी मदद कीजिए, जल्दी से उठिए दीदी, उठ जाइए जल्दी से। आ, आ। अरे लगता है यहाँ पर मेरी मदद करने वाला कोई भी नहीं है। दीदी जल्दी से आइए, यहाँ पर मुझे बहुत दर्द हो रहा है। अरे अरे ये क्या, ये कैसी आवाज है, किसके चिल्लाने का आवाज है? चलो जाकर देखता हूँ कौन है आखिर। चलो वहीं से आवाज आ रही है, पता नहीं कौन इतना दर्द में कराह रहा है, चलो जाकर देखता हूँ। भाई साहब जल्दी से मेरी मदद कीजिए, दीदी को बुलाइए, जल्दी कीजिए। आह, अरे ये क्या, ये तो राधा है। अरे नहीं राधा, ये तुम्हें क्या हो गया? अरे नहीं राधा उठो जल्दी से, भाई क्या हुआ तुम्हें, जल्दी उठो। तुम ठीक तो हो ना राधा, तुम्हारी तबीयत खराब हो गई है क्या, जल्दी बताओ। अरे भाई साहब वो सब छोड़िए, जल्दी से दीदी को बुलाइए, वही मेरी मदद कर सकती है, चलिए जल्दी कीजिए। अरे हाँ हाँ रुको, मैं अभी बुला कर लाता हूँ, जल्दी कीजिए भाई साहब। अरे अरे सोनम की मम्मी उठो, जल्दी से उठो। अरे मम्मी उठ जाइए, देखिए पापा आपको बुला रहे हैं, जल्दी से उठिए। हो अरे हाँ हाँ सोनम उठती हूँ, क्या बात है आखिर। अरे हाँ हाँ आ रही हूँ सोनम की पापा, आ रही हूँ। अरे जल्दी आओ सोनम की मम्मी। अरे हाँ हाँ आ रही हूँ सोनम की पापा, क्या हुआ आखिर, क्या हो गया? अरे हाँ क्या हुआ? अरे ये क्या, ये तो राधा है। अरे राधा तुम्हें क्या हुआ, तुम ठीक तो हो ना? अरे राधा आंटी जल्दी से उठिए, आपको क्या हुआ? अरे राधा, अरे दीदी लगता है मेरे डिलीवरी का टाइम आ गया है, जल्दी से मुझे हॉस्पिटल ले चलिए। अरे लेकिन राधा मैंने तुम्हें मना किया था कि इतना काम मत करो, लेकिन तुम मेरी बात सुनती ही नहीं हो। अरे दीदी वो सब छोड़िए, जल्दी से एम्बुलेंस को बुलाइए, मुझे हॉस्पिटल जाना है, जल्दी कीजिए। आ, अरे हाँ राधा सबसे पहले तुम उठो, चलो मैं तुम्हें खटिए पर लेटा देती हूँ। अरे राधा आंटी को क्या हो गया पता नहीं, चलो जाती हूँ। आ दीदी धीरे धीरे। अरे हाँ हाँ चलो राधा जल्दी से चलो, तुम ठीक हो जाओगी, चिंता मत करो, सब कुछ ठीक होगा, बस सब्र करो। अरे दीदी जल्दी से एम्बुलेंस को बुलाइए जल्दी से। आह दीदी जल्दी। अरे हाँ राधा तुम सब्र करो, मैं अभी बुलाती हूँ। अरे सोनम के बाबा सुनिए, जल्दी से एम्बुलेंस को फोन लगा दीजिए, जल्दी कीजिए, बहुत ज्यादा इमरजेंसी है। अरे हाँ हाँ सोनम की अम्मी रुको, मैं अभी लगाता हूँ एम्बुलेंस को फोन। चलो मेरा फोन कहाँ पर है? हाँ ये रहा। हेलो हेलो, हाँ एम्बुलेंस जल्दी से आ जाओ, हमारे घर पे गर्भवती महिला है, उसकी डिलीवरी का टाइम आ गया है, जल्दी आओ। आह दीदी, अरे राधा तुम चिंता मत करो, सोनम के पापा फोन कर रहे हैं। अरे हाँ आंटी, आप चिंता मत कीजिए, सब ठीक होगा, आप बस सब्र कीजिए, सब कुछ ठीक होगा। अरे हाँ सोनम।
अरे राधा तुम चिंता मत करो, मैंने एम्बुलेंस को फोन लगा दिया है, बस एम्बुलेंस अभी आती ही होगी, तुम चिंता मत करो, ठीक है ना, बस थोड़ा सा सब्र करो, पता नहीं एम्बुलेंस कब आएगी।
और यहाँ फटाफट एम्बुलेंस आ जाती है।
चलिए बताइए कौन है पेशेंट, जल्दी बताइए, मैं आ गया।
अरे देखो राधा, एम्बुलेंस आ गई है, अब तुम चिंता मत करो। अरे वाह, ये ये एम्बुलेंस आ गई, अब राधा आंटी ठीक हो जाएंगी ये।
अरे हाँ हाँ भाई इधर आओ, इधर देखो, यहाँ पर है गर्भवती महिला, जल्दी से इन्हें एम्बुलेंस में बैठाओ।
चलो राधा उठो, जल्दी उठो, दम से उठो। अरे हाँ दीदी, धीरे धीरे, यहाँ पर लेट जाओ स्ट्रेचर पर। अरे दीदी।
अरे राधा तुम चिंता मत करो, तुम्हें हॉस्पिटल ही लेकर जा रहे हैं, सब कुछ ठीक होगा, तुम चिंता मत करो। चलो चलो भाई बिठा दो अच्छे से, धीरे धीरे।
अरे सोनम की पापा आराम से आराम से देखिए, ध्यान से कीजिए, ठीक है ना, ध्यान से। अरे भाई साहब जल्दी से ले चलिए मुझे हॉस्पिटल।
अरे हाँ हाँ बहन आप चिंता मत करो, मैं जल्दी से आपको हॉस्पिटल लेकर चलूंगा।
अरे मुझे भी जाना है राधा आंटी के साथ, उन्हें अकेले मत भेजो, मैं भी जाऊंगी। चलो चलो मैं जाकर पहले बैठ जाती हूँ एम्बुलेंस में राधा आंटी के साथ। अरे सोनम मुझे भी आने दो, चलो चलो बाजू में हटो, मुझे भी बैठने दो।
अच्छा ठीक है सोनम की मम्मी, तुम एम्बुलेंस में आ जाओ राधा के साथ, मैं स्कूटी पर आ जाऊंगा, ठीक है ना। और राधा का ख्याल रखना, देखना उसकी तबीयत ना खराब हो जाए।
ठीक है सोनम के पापा।
अच्छा सुनिए, आप गाड़ी अच्छे से चलाना, अंदर गर्भवती महिला है, आपको ध्यान से गाड़ी चलानी पड़ेगी। अरे हाँ हाँ ठीक है ठीक है, मैं अच्छे से गाड़ी चलाऊंगा। चलो चलो मैं भी जाता हूँ जल्दी से।
और यहाँ पर एम्बुलेंस की गाड़ी जाने लगती है। और फिर तभी एम्बुलेंस अचानक से रुक जाती है।
अरे ये क्या, गाड़ी क्यों नहीं चल रही है?
आह, अरे दीदी क्या हो गया, जल्दी चलिए प्लीज, जल्दी चलिए ना, मुझे बहुत ही दर्द हो रहा है। अरे हाँ हाँ राधा रुको, देखने तो पता नहीं क्या गड़बड़ हो गई है, रुको थोड़ा। आ दीदी बहुत दर्द हो रहा है। आ
अरे ये क्या हो गया, गाड़ी क्यों रुक गया? अरे भाई गाड़ी क्यों रोक दी, चलो जल्दी करो। अरे हाँ हाँ भाई साहब रुको, मैं अभी देखता हूँ, पता नहीं गाड़ी क्यों रुक गई। अरे ये क्या हो गया आखिर?
आ दीदी जल्दी चलिए, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। आ, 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 अरे नहीं जल्दी करो। आ, अरे अरे ये क्या, मैं तो सपना देख रही थी। अरे बाप रे, इतना बुरा सपना। <laughs> मैं भी ना।
देखो तो यहाँ पर तो सब नॉर्मल है। <laughs> पता नहीं मैं कैसा सपना देख रही थी। <laughs> वैसे सच में मैं बहुत ही ज्यादा डर गई थी, लेकिन मैं भी ना कुछ भी सपना देखती रहती हूँ। <laughs> चलो जाती हूँ, सारे काम निपटा लेती हूँ। देखो तो सूरज सर पर निकल आया है, चलो जाती हूँ। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you for watching this video.